नमस्कार आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकर सबसे बड़ा चुनाओ मैं हूँ आपके साथ वरुन गोयल और इस सबसे बड़ा चुनाओ में दिल्ली के दंगल में हम पहुंचे हैं दिल्ली की एक ऐसी सीट पर जहां शहरी आवादी भी है जहां ग्रामीन आवादी भी है जहां पर अनॉथ्राइस कॉलनी भी है और सीट का अपना एक लंबा इतिहास रहा है बीजेपी यहां दो बार जीती है एक बार कॉंग्रेस जीती है और भारते अंता पार्टी ने इस बार अपना उमीदवार बनाया है योगेंदर चंदोलिया को हमारे साथ बात करने के लि लोग जहां जा रहा हूं 400 पार तीसरी बार मोधी सरकार आपका सात्मा चुनाव है ये सात्मा चुनाव के इतर तोकि आपने पार्शत से शुरुआत की सेंडिंग कमेटी को आपने लीड किया दिल्ली में आप मेयर रहे वहां से अब तक ये चुनाव कितना अलग है ये परदान मंतरी को ठीसरी बार मिंतरी बनाना है मोधी जो काम किए हैं देश के लिए इंफरास्ट्रिक्टर बजबूत किया है और यह जैसा आपने कहा गरामिन परिश्ट भूनी है, यहाँ पर शेरी किरिद गाहों भी है, यहाँ पर सोसाइटीज भी है, यहाँ पर गरीब लोग भी रहते हैं, जुगी जुपनी कलेश्टर भी है मुझे ऐसा लगता है कि यह भारती जनता पारिटी का यह लोग सबाच्छेतर, बहुत बड़ी जीत से हम जीतेंगे, क्योंकि दरेदर मोदी जी की जहाँ गारेंटी है, उसके बाद जब जनता स्वयम आकर बोलना शुरू कर दे, कि इस बार मोदी सरकार, तो मुझे लगता है कि हमारे अपोजिशन से तो कोई हमारों कोई विशह ही नहीं है, वो आपस में दो लड़ रहे हैं, तीन लड़ रहे हैं, कब गुशित करेंगे, तो अभी तो मुझे नहीं लगता कि कोई चुनोती हमारे सामने है, दरेंदर बोदी जी के नेतरतों में 100% दिल्ली की सातों सी देश की कुछ चुनिंदा सीटें, जहां पर हाइस्ट मार्जन रहा था उसमें से एक सीट ये भी थी, उससे बहतर स्थिती है या इस बार कांटे का मुकाबले मुकाबले नाम की तो कोई चीज ही नहीं है, तो मिलकर लड़ लें, अलग लड़ लें, अभी तो कुछ टिकट लेसर भी पार करें, छाम जीन रतारी अहीं से लेकिन लेकिन लोग तो चारसो पार के बात करें। जागरने में बात करें खाठू शाम जी की भजन संद्दा है, लेकिन बिप्राजमान। पुझ्जशंत 4 कॉत मुधे जिय की बात करने हैं, तो कांटा माते की कोई टकर वकर कि पिछले चनाव में 60% से मिला था उससे जादा ही मिला था लेकिन 2014 में अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का वोट जोड़ा जाए तो 50% के करीब पहुंच गया था मिलकर लड़ रहे हैं कोई सिचुएशन अगर उनका बेस वोट उनको मिलता है तो आपको लगता है क इस 2014 की बात कर रहे हैं आप उससे में केजिरवाल साफ अंदर नहीं थे आज केजिरवाल साफ चक्की पीस रहे हैं मनीशी सो दिया संजे सिंग बार आ गए वितना खुश हो रहे हैं कि मैं बार आ गए बार नहीं आये सुप्रू कोट ने बेल दी है और अभी तो वो कहते थ कि इडी और ये जो दुरूप्योग हो रहा है हाई कोट के जज के सामने दिल्ले का मुख्या मंतरी सोरफ भारदवाज और आतीशी के उपर ये आरोप लगाए कि विजे नाईयर से तो ये मिलते थे इसका मंतर सपस्ट है चोर है सारे के सारे लोग कॉंगरिस की स्तीती क्या है आज कांगरिस की पूरे देश में बीसी जाए बहुत बड़ी बात है जमाने लद गए दोजार चोदा की परिवर्तन और था दोजार चोदा के बाद 2019 का परिवर्तन था तो उन्निस में दो दिया दोनों मिलके लड़े थे उन्निस के बाद तो भाई सब आप लोग एंसी वोट लेना वह अब देख लिए गराप कितने हैं उनका एंसीडी में कितने पर्शन वोट मिलते हैं क्या वोट ने उनको और विश्चित तोर पर हमारे जो टार्गेट है पूरी दिल्ली में दस परशन वोट हमने बढ़ाने हैं 56.8 परशन वोट हमारे पहले थे दूजार परशन वोट बढ़ा कर हम जो है 66 परशन वोट से हम जीतने वाले हैं और 557-7 लाग से जीतने वाले हैं आज आप मेरे बात को नोट कर लेना और आपको बताना चाहता हूं कि इनका जो एलाइंस हुआ है इनका आपस में कितने लड़ रहे हैं मंता किसी को पूछ ने रही र रहुब गांदी के सुनता देश में एगी गारंटी देंदर मोदी ओवर कॉन्फिडेंट है भी यह थी नहीं नहीं ओर कॉन्फिडेंट कैसे है वह यह बिल्कुल काम किया है काम किया है दस करोड लोगों को बहनों को कुछ लागे गैस कनेक्शन दियें काप सोचले बनाएं घर-गर के अंदर बहनों के लिए लोगों को मकान दिये हैं कोविड काल के अंदर हर वेक्ति को ठीका लगा है फ्री में मुस्ट में यह है लाबारती शब्द आज से पहले नहीं होता था लाबारती शब्द दरेंदर मोदी ने किया है असी करोड लोगों को राशन देते है अती उत्सा की तो कोई बात ही निया इसके अंदर ये तो रेगुलर चुनाओ है आप राशन दे रहे हैं वो फिरी बिजली दे रहे हैं बस में फिरी ट्रैवल करवा रहे हैं ठीक है वो करवाएं बसों की हरत क्या होती है हर चोराय पर एक बस खड़ी होती है और उन बसों को देने का हॉद देने एकंजमटि जी ने किया है इल्एक्रिक बसें देने बोद जी देते हैं उसमेर लिक भारा सरकार का में वैंश पापना नाम देते हैं कुछ नीं रख हैं आब दुनिया है के दिली के साथ andra क्ध één मारा कुटा ला है जल पोड़ कर दाने गडर फंद कि अपनी बात कहे कि विजय नायर सी यह मिलते थे तो उन्होंट तो एडी को फिलिंग चिट दे दी केज्रिवाल खुद फसाना चाहते हैं अपनी पत्री को मुख्या मंतरी बनाना चाहते हैं इसलिए सब को अंदर जेली में वह जिसका भी नाम लेंगे वह उंदर जाता रहे कि दोजयर निसमें बैगिसी थी मारे पास साठगी जार वोट से कि एक संदलन से और हमारी 10,000 अजितने वाले इस में अपना चाहते का पर जून को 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 तो बिल्कुल ग्राउंड पे रहिए ना आप नो मेर रहें आ डिली के आप समस्या समस्या गाउं की देहात की उस समस् सब्सक्राइब करें दूसरे सांसद सजन वेक्ती थे और वह सेलिबरिटी थे वह इस छेटर में उन्होंने प्रियास किया लेकिन वो काम नहीं कर पाए दो दस के दस साल का काम युगेंदर सिंदुलिया का जो अनुभाव है संग्ठर का और प्रशाशन का ने पांच वर्ष क अंदर जितनी भी समस्याएं उत्तर प्रश्यम लोग सभागी है मोजी जी की गारंटी लेकर आया हूं और उस गारंटी के अधार पर सभी सबस्याओं का समाधान करेंगे जो रिठाला की जंता है बवाना की जंता है रोहनी की जंता ये बड़ा भरोसा करती है चुनाव जि जो गार्टी के विटी का मैं और ह्यार जांते हो जया कि अधिके का सेवादारू उनोंने मुझे सुनार तो रोहा है काम जीत के जाओंगा और चेतर का वीकास करूंगा योगांदर चंदोलिया जब नाम अनौन्स हुआ तह आपको हैरानी थी या आपको शंकेत थैं आब के यहीं पता था कि मैं लोग सभा का टेकर मुझे पाइटी देगी पाइटी जो तै करती है बड़ा सोस्व मज़की तै करती है योगेंद्र जी मुझे बाद यह संझाइए कि दो मॉडल दिल्ली में चलते हैं एक दिल्ली सरकार का मॉडल है एक आप मोदी की गैरेंटी गहते है दोनों पैरलल चलते हैं तो जन्रता किस पर यकीन कर रही है जन्रता देख रही है कि के जिरिवाल साथ अंदर है वनिसी सोद्या अंदर है जितने भाई देखिये थे शिर्यमान अन्ना जारे जहां भी होंगे सिर्पकड़कर हो रहे होंगे कि मैं किसके टणों को यह सब्सक्राइब 228 परकोंचा वोट कोsystem要 और यहां सेख़ड़ा होना कोंग्रें का इस इसम प्रोट मोद्वार्ष यूपर कोई दिक्कत नहीं कोई सब्सक्राइब की छ चbir psychology सिर्फ हमेद आईगा में घ्माबदा NICK अच्छा आपने जो पहले चुनाव लड़े क्योंकि सवाल यह है कि दिल्ली की जो राजिनीती है उसमें बीजेपी क्यों उस किले को भेद नहीं पा रही है अच्छा आपने पाइटी ने हम सारे पताजिकारी को परदेश के लोगों को जिन्हों ने जमीन पर काम किया है उनको उतारा है हम दो जार पचीस के अंदर दिल्ली सरकार में हमारी वापसी होगी और निश्चे तोर पर दिल्ली का विखास करें आपके शेत्र में काम करने की बहुत गुंजाइश है बहुत जादा जो भी जैसा इलाका मैंने बदाया कि गाउं भी है अनाधिकरत कॉलनी भी है पूरा पूरा काम करेंगे मोधी की गारंटी सब गारंटी को पर गारंटी है जोनाव तो आप मोधी जी के नाम पर लड़ रहे हैं आपका विजन क्या है कि शुरुआत आप क्या करना चाहेंगे कि मैं आऊंगा तो मुझे सब सब भी आ रहा है हर विदान सब्सक्राइब और आरूपत्र भी आ रहा है क्या कहें इन्होंने वाई देखिए तो क्या किया है सारी बाती जब आएगे समय बताएंगे दो सवाल में पहला सवाल तो यह है कि जब आपका नाम अनौन्स हुआ एक प्रतिकिरिया बीजेपी में दि प्रतिके तोर पर वो कहरेंगी सानुभूती है लोगों में उल्टा असर है कि हमारे नेता को पकड़के जेल में डाल दिया यह जो है बदले की राजिनीती हो रही है उसके बाद तो शरम आनी चाहिए उन दोनों नेताओं वो भी जो उसके बाद उसकी परसंसा कर रहे हैं वो कलपरेत है वो उनको अंदर चाहते हैं अपनी पत्री को मुख्यमंतिरी बनाना चाहते हैं वो हमेशा गदली करते है अपने । यह कहते उन ने मनी सीसोध्या को भारत अन्दन मिलना चाहए भारत रतन लाइक हो वित्ती है जिसे शराब का गोटाला किया हो जिसकी बेल ना हो रही हो यह अब जब चुनाव आएगा तो कोई हमारे सामने आएंगे अब तो तैहीं नहीं कर पारे किसों लडाएंगे वो दिल्ली की एक मात रेजर्ब सीट है यह और कॉंग्रेस खासकर राहूल गांधी यह कहते हैं कि बीजेपी दलित विरोधी पार्टी है उनके कहने से क्या होता है डॉक्टर भीम राव अंबेडगर को 989 के अंदर भारत रतंगर किसी ने दिया था तो वीपी सिंग की सरकार थी और भारती जनता पाईटी उनका सयोग कर रही थी राजिव गांधी को तो मिल सकता है भारत रतंग नाइंटी वन में और डॉक्टर अंबेडगर को नहीं मिल सकता तो इसमें पता लग जाएगा कि भारती जनता पाईटी दलित विरोधी है या दलित विरोधी कॉंग्रेस है यह जो आप बात कह रहें यह तो फिर पुरानी बात होगी वह अभी कहते हैं कि अत्याचार बढ़ गया दली तो पर वह बार बार कहते हैं उनके राहूल गांदी की बात के को लोग विश्वास नहीं करते क्या बोलता है बच्मना उसके अंदर अभी अभी बच्चा है पपू कहते हैं उसको लोग वह पपू है भी वह कहते हैं ओवी सी के साथ जो है वह आप लोगों ने ठीक नहीं किया वह बार बार देश की देश के परधानमंत्री देश के राष्ट्रपती जो है आदिवासी को बना दिया यह कम बात हो सकती है कि प मैंद बनाते थे अब समय सब चीजे फेल है सिर्फ मोदी जी के बिशे बच्छनाब रड़ा जा रहा है तो सांसदों अपनी भूमिका जीत करें तो काम करेंगे काम तो बताए कि क्या करेंगे कि गोश्णापत्र लाएंगे करेंगे काम तो यह साथ उत्तर पशिमी दिल्ली से योगेंटर चंदोलिया भारतियंता पाटी के उमीदवार हैं और कॉन्फिटेंट हैं और उत्तरपशी में दिल्ली का अपना इतिहास पी रहा है और पच्चेस तारिक को तैह हो जाएगा कि क्या कुछ दिल्ली की जनता तैह करने वाली इस खास पर शुच्छ पितना ही दीजिए जाज़ नमसाट